दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है prajapati news में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे दुबई के crown prince के लाइफस्टाइल के बारे में, जिनके पास इतना पैसा है कि अगर 200 लोग भी उसे गिनने के लिए बैठें तो एक साल लग जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, एक साल लग जाएगा उस पैसे को गिनते गिनते। दोस्तों दुबई के crown prince की लाइफस्टाइल की तो क्या कहना, मतलब कि दुनिया के अमीर लोग भी ऐसी लाइफस्टाइल नहीं जी पाएंगे जैसी दुबई के crown prince शेख हमदान जीते हैं। चाहे हमारे बॉलीवुड के सितारे हों या फिर दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसमैन, यह सब शेख हमदान की रॉयल लाइफ का आधा भी नहीं जीते होंगे। लेकिन आखिर ऐसा क्या बात है कि यह अपनी रॉयल लाइफ स्टाइल को मेंटेन करने के लिए पानी की तरह पैसा बहाते हैं और फिर भी इनके पास इतनी दौलत है कि अगर 200 लोग भी एक साथ इनकी दौलत को गिनने बैठें तो उन्हें एक साल से भी ज़्यादा का वक्त लग जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको दुबई के crown prince शेख हमदान की लाइफ से जुड़ी कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिसे सुनने के बाद आप सभी लोग हैरान हो जाएंगे। बस इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है।
वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल का आइकॉन दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं और वीडियो को शेयर भी कर दें।
दोस्तों आपको बता दें, दुबई के crown prince शेख हमदान के सामने बड़े बड़े सुपरस्टार किसी मजदूर से कम नहीं है, जिसकी सबसे बड़ी वजह है शेख हमदान की रॉयल लाइफस्टाइल। दुबई की रॉयल फैमिली हर वक्त पानी की तरह पैसा बहाती है, लेकिन इनके पास इतना पैसा है कि खत्म होने का नाम ही नहीं लेता। और उस रॉयल फैमिली का सबसे रॉयल इंसान crown prince शेख हमदान है, जिसका पूरा नाम Sheikh Hamdan bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum है। और इन्हें पूरी दुनिया इनके इंस्टाग्राम हैंडल फाजा के नाम से जानती है। और इनके पास इतना पैसा है कि अगर 200 लोग भी इनके पैसे को गिनने बैठे तो उन्हें एक साल से ज़्यादा का समय लग जाएगा। और उसके लिए सबसे पहले आप एक बार इनके प्राइवेट यार्ड पर नज़र डाल लीजिए, जिसको स्मेरल्डा भी कहा जाता है, जिसकी कीमत 1000 करोड़ है। और दोस्तों इस यार्ड में वो सभी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं जो शायद किसी 7 स्टार होटल में भी ना हो, जहां आपके एंटर करते ही एक अलग सुकून और आराम महसूस होगा। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी, इस 7 स्टार यार्ड में 24 कमरे तो सिर्फ नौकरों के रहने के लिए है, जो साफ सफाई से लेकर खाना बनाने में एक्सपर्ट हैं और पूरे यार्ड की देखभाल करते हैं। इस यार्ड को दुबई के crown prince शेख हमदान केवल 5 से 10 लोगों की पार्टी के लिए इस्तेमाल करते हैं। और दोस्तों अगर आपको यह बहुत ज़्यादा लग रहा हो तो हम आपको बता दें कि यह तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि इनके पास 6000 करोड़ की एक और यार्ड मौजूद है जिसका नाम दुबई यार्ड है। अगर इस यार्ड की बात की जाए तो इसमें 50 से भी ज़्यादा शाही मेहमान ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजार सकते हैं।
उसी के साथ ही दोस्तों इसमें 90 कमरे मौजूद हैं, जिसमें यहाँ पर साफ सफाई और देखरेख के साथ साथ खाना बनाने वाले एक्सपर्ट रहते हैं, जो इस 6000 करोड़ की तैरते हुए जहाज की अच्छे तरीके से देखरेख करते हैं। और दोस्तों यह सिलसिला यही नहीं थमता, क्योंकि इनके पास एक 300 फुट लंबी डुबावी सुपर याट और 180 फुट लंबी एक जहाज भी मौजूद है। और दोस्तों आपको बता दें, शेख हमदान के छोटे भाई मंसूर भी अपने भाई शेख हमदान से किसी मामले में कम नहीं हैं। इस वजह से उन्होंने भी 10 मिलियन डॉलर यानी कि 150 करोड़ की एक याट खरीद डाली, जो कोड 8 के नाम से जानी जाती है। अब दोस्तों समुद्र से निकलकर जरा ज़मीन की तरफ रुख करते हैं और जानते हैं कि इस शाही परिवार के शाही बेटों के पास आखिर कैसी और कितनी महंगी गाड़ियां हैं। दोस्तों आपको बता दें, गाड़ियों में भी खर्चा करने में शेख हमदान बहुत आगे हैं, क्योंकि उनके पास 2.5 करोड़ की मर्सिडीज G63 AMG से लेकर 4 करोड़ रुपए तक की मर्सिडीज AMG SLS तक सभी गाड़ियां मौजूद हैं और कोई ऐसी महंगी और आलीशान गाड़ी नहीं है जो दुबई के crown prince ने छोड़ी हो। और तो और दोस्तों ऐसा हो नहीं सकता कि आप दुबई की रॉयल फैमिली के किसी भी सदस्य को करोड़ों से कम की गाड़ियां पर सवार होते हुए देखें। दोस्तों शेख हमदान की गाड़ियों के कलेक्शन में Ferrari, Lamborghini, Bugatti, Aston Martin जैसी कई और आलीशान गाड़ियां मौजूद हैं, जो इनके गाड़ियों के शौक को साफ दर्शाती है, क्योंकि जिस गाड़ी को इंसान लेने में अपनी पूरी ज़िंदगी का कमाई लगा देता है, वहीं शेख हमदान उसे खरीदने में एक सेकंड का भी वक्त नहीं लगाते हैं। उसी के साथ ही दोस्तों जब लोग अपनी गाड़ियों को अपग्रेड करवाते हैं तो उसमें वे लोग अपने मनपसंद की गद्दी और कैमरा वगैरह लगवाते हैं। लेकिन दोस्तों दुबई के यह prince गाड़ियों में 24 कैरेट की सोने की प्लेटिंग चढ़ाते हैं, तभी तो जो सोने की गाड़ियां दुबई में मौजूद हैं वो आपको कहीं नहीं मिलेगी। और शेख हमदान के अलावा उनके छोटे भाई मंसूर भी मर्सिडीज के नीचे बात नहीं करते, यानी कि पूरी रॉयल फैमिली को ही गाड़ियों की बहुत शौक है, जिस वजह से इस पूरी फैमिली की गाड़ियों के कलेक्शन में 100 से भी अधिक गाड़ियां मौजूद हैं, जिसकी कीमत करोड़ों में है। दोस्तों शेख हमदान जितनी रॉयल लाइफस्टाइल जीते हैं उतना ही इनका दिल रॉयल है, जिस वजह से यह दूसरों की मदद करने में एक बार भी नहीं सोचते। और जिस तरह यह अपनी लाइफस्टाइल को आलीशान और लग्जीरियस चीज़ों से भर देते हैं, उसी तरह से लोगों की ज़िंदगी में खुशियां लाने में पीछे नहीं हटते हैं। जिसका सबसे बड़ा उदाहरण यह है कि जब एक कैंसर पेशेंट ने शेख हमदान से मदद की गुहार लगाई तो इन्होंने उस पेशेंट की दवाई का खर्चा 6 करोड़ रुपए बिना सोचे समझे अदा कर दिया। उसी के साथ ही इन्होंने दिमाग के पेशेंट के इलाज के लिए 9 करोड़ रुपए दान दिए थे और इसी के तरह बहुत सारे दान ये लगातार करते रहते हैं। उसके साथ ही दोस्तों ये अपनी एक अलग लाइफस्टाइल के लिए भी जाने जाते हैं, जहां पर आप इनके इंस्टाग्राम पर इनका एनिमल लव साफ साफ देख सकते हैं, जहां ये ना सिर्फ शेर और तरह तरह के जंगली जानवरों के साथ खेलते हुए नजर आ जाएंगे।
और हद तो तब हो गई जब इन्होंने एक ऊंट पसंद आने पर उसे 40 करोड़ रुपए में खरीद लिया। जी हाँ, चलते चलते ही इन्हें एक ऊंट बहुत ही ज़्यादा पसंद आ गया और बिना सोचे समझे इन्होंने उसे करोड़ों रुपए में खरीद लिया। और जब से उन्होंने उसे खरीदा तब से उसके साथ काफ़ी वक्त बिताते हैं, जिसके तस्वीरें आप इनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर आराम से देख सकते हैं। वैसे दोस्तों, आपका दुबई के रॉयल prince के बारे में क्या कहना है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और दोस्तों, वीडियो को लाइक करने में कंजूसी ना करें, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें ताकि आपके लिए ऐसी वीडियो बनाकर लाते रहें। वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों आपके स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही हैं, देखने के लिए स्क्रीन पे क्लिक करें। दोनों वीडियो काफ़ी अच्छी हैं।